कि है var article के ऑस्ट्स्ट्रेलिया की तो बहुत सारे सवाह स्थूदेंट्स के रहते हैं कि जिस तरह से इतना इतना स्ट्रिक नज़र आ रहा है तो कैसे समझें। कि हम Australia के लिए eligible हैं कि नहीं हमें apply करना चाहिए या नहीं तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि कौन सी profiles हैं जिस पर positive result आते हमने देखे हैं और students को खुद जान लेना चाहिए खुद अपनी self assessment भी करनी चाहिए कि हम हमें apply करना चाहिए कि नहीं Australia के लिए तांकि आपका time भी waste ना हो और आप और अच्छी options पर भी काम कर सके तो आज बहुती ध्यान से सुनिए और देखिएगा यह वीडियो तांकि Australia को लेकर profiles को लेकर आपको हर एक point जो है ज़रूर clear हो सके स्वागत है आप सभी का मैं हूँ अरजोत कौर और Australia Study Visa को लेकर और खास profiles को लेकर पूरी जानकारी आपके साथ शियर करेंगे Navigators Overseas से वीजा एक्सपर्ट मिस्स उपीना गोल मैम हमारे साथ है बहुत बहुत स्वागत है मैम नमस्कार तो आप सभी जानते हैं कि मैम का तकरीबन 27-28 सालों का experience और उसी के चलते आज हम मैम से information ये लेंगे कि मैम आप ज़रू स्टूडेंट्स को guide कीजिए इस बात को लेकर क्योंकि हर स्टूडेंट चाहते कि मैं Australia apply करूँ मेरा वीजा लग जाए लेकिन हर एक स्टूडेंट Australia के लिए वीजा मिल सकता है हर जो जो latest trend है Australia का वो थोड़ा tough नज़र आ रहा है अब tough में क्या है कि जो students की IELTS score बहुत अच्छा है CBSE, ICSE से पड़े हूँ है not state board state board जो Punjab और हरयाना के अलावा उनके accepted है लेकिन हमारी कोशिश है CBSE और ICSE वाले बच्चे में जिनका painting या language course है वो मत अपलाई करें बिलकुल भी आपका time waste होगा आपके अगर subjects बहुत अच्छे हैं main four subjects जिसमें language count नहीं होती है या कोई भी ऐसा subject है जो extra है वो count नहीं होता है main four subject मान लिजे ये non-medical वाला है math, English physics, chemistry जो ऐसे main four subjects है 65% होनी चाहिए या 60% minimum ठीक है और IELTS 6.5 band या 6 band minimum होना चाहिए depend करता है university और college पे किसमें जा रहे हैं ये academic हो गया अब अगर graduation वाला student है तो वो 6.5 not less than 6 की requirement है IELTS score या PT equivalent TOEFL भी उसे के equivalency से चलेगा इनका अगर आपका percentage की बात करें section 1, 2, 3, 3 तीन university हों में divide किया गया है किसी भी university की 60% से काम लेते नहीं अगर section 3 है तो 65% section 1 or 2 है तो 60% से काम नहीं ले रहे हैं तो जो graduation और under graduation आप ये दोनों मान के चलिए कि इनको profile बहुत अच्छा चाहिए अगर graduate बच्चा master's में जा रहा है तो हम बात करेंगे अगर वो कहीं काम कर रहा है उसका कोई gap उसका genuine experience होना चाहिए उसका genuine experience के साथ जो company's account में उसको salary आनी चाहिए ये नहीं कि उन्होंने कोई experience बनवा लिया कहीं से और वो सब नहीं चलेगा बिल्कुल नहीं चलेगा इस समय जो महावल और वैसे भी नहीं बनाना चाहिए गले documents आप बिल्कुल भी नहीं बनाने चाहिए financials अगर आपके पुराने हैं या one year fees देके 15 लाग जितने आपको living expenses three months old शो करने हैं आपके वो होने चाहिए तो ये सारी चीज़ें जो हैं जहां आपका gap बिल्कुल नहीं होना चाहिए subject चारों में आपकी percentage अच्छी होने चाहिए IELTS आपका अच्छा होना चाहिए parents की income more than 12 lakh इस टाइम देख रहे हैं ठीक है आपका जो financials तो मैंने का one year का आप देके living expenses आप 3 months old show कर सकते हैं या bank loan show कर सकते हैं courses भी अगर आप अच्छे लोगे business के अलावा अगर आप लेते हो कोई health का course लेते हो IT related अच्छे course लेते हो cyber security लो artificial intelligence लो business analytics लो cloud computing उसमें visa rejection के chances बहुत कम है आपकी university अच्छी हो आपका course अच्छा हो financial document ठीक हो आपका academic record ठीक हो तो आपका rejection के chances नहीं है जी जी बिलकुल और मैम last में जुरूर जो भी students के सवाल हमारे पास आ रहे हैं 22% वालों के लिए वालों के कि वो अभी apply कर सकते हैं या फिर उनके लिए chances ना के बराबर दिखते हैं नहीं हर जो मैं किसी भी ऐसे बच्चे को इस टाइब नहीं करूंगे जो इस टाइब के profile हो प्लीज आस्ट्रेलिया के लिए profile में कोई कमी ना हो फिर visa chances नहीं तो बच्चे का बहुत loss होता है बिल्कुल सो students को ये बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि Australia clear cut है अपनी profiles को लेकर के हम ऐसी profiles को visa देंगे और जो students जैसे कि हम बात करें 22 pass रोटाई हैं से पहले कि उनके लिए कोई chances दिखते ही नहीं लेकिन फिर भी अगर students कोई बाहर apply करते हैं कि देखते हैं तो शायद वाली कोई यहां पर space ही नहीं है तो इसलिए students विल्कुल अच्छी तरह से समझ लें कि जो picture clear की है Australia ने कि जो guidelines है उसके accordingly आगे बड़े genuine student है recent pass out है funds को लेकर और अपने courses को लेकर आप aware हैं तो आगे बड़े आपको कुछ self assessment भी करवानी चाहिए माहिर सला चाहिए तो जरूर जो number displays पर call करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं अच्छा होगा अगर आप अपने documents लेकर navigators overseas के office आए whatsapp भी कर सकते हैं assessment करवाएं right options के बारे में जाने और उसी के accordingly timely apply करके अपना visa हासिल करें बहुत थैंक्स मैं हम आपने कई points students को आज guide किये हैं जिन पर ध्यान रखें तो students right options के साथ आगे बढ़कर अपना Australia का study visa हासिल कर सकते हैं तो आगे भी हम इसी तरह से और informative videos लेकर आते रहेंगे फिलहाल के लिए दीजिये इजाज़त थैंक्यों सो मच्छ थैंक्यों